So hello and welcome back guys. अभी रिसेंटली मैंने एक पोस्ट किया था कम्युनिटी टैब के अंदर, जिसके अंदर मैंने पूछा था कि मेरे को किन टॉपिक्स पे वीडियोस बनाने चाहिए। आपके क्वेश्चंस मैंने कुछ वहां से लिए थे और उन क्वेश्चंस को मैंने शॉर्टलिस्ट करके और उन क्वेश्चंस को प्रायोरिटी देते हुए मैंने अभी डिसाइड किया कि मैं उन क्वेश्चंस के ऊपर वीडियोस बनाऊंगा, क्योंकि आप सभी लोगों की वो प्रॉब्लम्स जो है वो कॉमन भी हो सकती हैं और हो सकता है वो सारी प्रॉब्लम्स जो है वो काफ़ी जेन्युइन भी हो और काफ़ी बड़ी भी हो, आपको काफ़ी डिफिकल्टीज फेस आ रही है उन प्रॉब्लम्स को सोल्व करने में। तो मैं ट्राई करूंगा कि उन प्रॉब्लम्स को मैं आपको सोल्यूशन प्रोवाइड करूं और इजीली आप लोग उन प्रॉब्लम को सोल्व कर पाओ मेरी वीडियोस देखने के बाद। तो अभी आज का जो ये वीडियो है ये फोकस होने वाला है कि आप google search console के अंदर कैसे fastindexing कर सकते हो आर्टिकल्स की या फिर वी कैन से पोस्ट की। देखो एक्चुअल में क्या है, मेरे को एक यूजर ने कमेंट किया था और जो कि काफी जेन्युइन कमेंट था और क्वेश्चन भी था कि यार मेरा एक लेटेस्ट न्यूज का website है जिसमें मेरे को काफी अपडेटेड न्यूज देनी पड़ती है। मतलब लाइक मेरे को अगर कुछ ऐसा इवेंट हो गया जो कि काफी इंपॉर्टेंट है तो मेरे को हाथ के हाथ अपलोड करना पड़ता है आर्टिकल्स बना के। अब ऐसे में इशू क्या रहता है कि मतलब आ, अगर आपने अभी आर्टिकल लिखा है, फॉर एग्जांपल कोई इंसिडेंट अभी अभी हो गया वर्ल्ड में और उसका लेटेस्ट न्यूज़ का website है और उसने अभी आर्टिकल लिखा है, तो वो जाके 24 घंटे बाद इंडेक्स होता है google सर्च के अंदर। अब ऐसे में तो यार वो न्यूज़ पुरानी हो जाएगी और वो आर्टिकल अगर 24 घंटे बाद google के अंदर आता है और फिर उसको और अगले 24 घंटे लगता है लोगों तक पहुंचने में या फिर ज़्यादा विजिटर्स तक आने में, तो तब तक वो न्यूज़ एक्सपायर हो चुकी होगी, उस आर्टिकल का कोई मतलब नहीं बनेगा। तो ये काफ़ी जेन्युइन रीजन है और ये काफ़ी जेन्युइन क्वेश्चन भी है, प्रॉब्लम भी काफ़ी जेन्युइन है। अब इसका सोल्यूशन कैसे मिलेगा ये मैं आपको बताता हूँ। देखो आज जो तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर, ये मेरा पर्सनल तरीका है और मैं इसको पर्सनली आपको रिकमेंड करता हूँ, क्योंकि सिनेरियो ये है कि मैंने मेरे को भी अभी ये चीज़ बाद में नोटिस में आई है। पहले मैं भी यही देखता था कि यार इतना लेट इंडेक्सिंग क्यों होती है। चलो हमारा तो एक we can say article website है जिसमें मैं डिजिटल मार्केटिंग सिखाता हूँ। अब उसका तो ये है कि चलो एक दिन बाद इंडेक्स हो गया, दो दिन बाद इंडेक्स हो गया, वहाँ बात थी इंडेक्सिंग की कि इंडेक्स होना था बस, चाहे वो एक दिन लगे उसको दो दिन लगे, क्योंकि वहाँ पे ऐसा तो कुछ नहीं है कि मेरे को आज ही आर्टिकल पोस्ट करना है। लेकिन मेन सिनेरियो है यहाँ पे न्यूज़ वेबसाइट्स के लिए या फिर ऐसे वेबसाइट्स के लिए जो अप टू डेट रहना चाहते हैं। अब आज आप मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग fastindexing कर सकते हैं। तो यहां से सीधा चलते हैं अपने google search console के अंदर, मैं आपको दिखाता हूं वो तरीका जिससे आप fastindexing कर सकते हो। और यकीन मानिए 90% ऑफ द केसेस में, 90% ऑफ आर्टिकल्स में आप लोग विद इन 10 टू 15 मिनट्स अपने आर्टिकल को रैंक करा सकते हो google search console के अंदर। तो मैं दिखाता हूं कैसे। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं यहाँ पे अपने google search console के अंदर। मैं यहाँ पे Chrome tab, we can say Google Chrome को ओपन कर लेता हूँ। google Chrome को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है google search console. तो यहाँ पे मैं करता हूँ एंटर इट। एंटर इट करने के बाद google search console को मैं यहाँ पे यहाँ से डायरेक्टली ओपन कर लेता हूँ। अब देखो google search console को ओपन करने के बाद ये मेरे से एज यूजुअल मेरा आईडी पासवर्ड मांगेगा, वो मैं दे देता हूँ यहाँ पे। तो मैंने अपना google search console यहाँ पे ओपन कर लिया और ये मेरी एक डेमो website है जो कि मैं डेमो पर्पसेज के लिए यूज करता हूँ। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि एक्चुअल सिनेरियो क्या है, आप कैसे इंडेक्स करा सकते हो। तो इंडेक्सिंग करने से पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि जब भी कोई आर्टिकल इंडेक्स के लिए चूज करता है google, google उसको सर्च में इंडेक्स कराने के लिए जब भी चूज करता है तो क्या क्या पैरामीटर्स देखता है। तो देखो वैसे तो नंबर ऑफ पैरामीटर्स है कि उस आर्टिकल में कोई एरर तो नहीं है, उस आर्टिकल में कोई वी कैन से आपने वॉयलेंस वगैरह या फिर जो गाइडलाइंस है वो तो वॉयलेट नहीं कर रखी, वो आर्टिकल का कॉम्पिटिशन ज़्यादा तो नहीं है। इन सारी चीज़ों को कंसिडर करके, बहुत सारे पैरामीटर्स को कंसिडर करके गूगल कोई भी आर्टिकल को रैंक कराता है। लेकिन अगर आप सारी चीज़ों को बिल्कुल अप टू डेट रखते हो कि लाइक आपने ऐसा कोई भी एडल्ट कंटेंट उसमें पास नहीं करा, आपने कोई भी we can say guidelines policies violate नहीं करी, आपने we can say article भी अच्छा खासा लिखा है, कॉम्पिटिशन भी ज़्यादा नहीं है, कॉम्पिटिशन वाला पॉइंट उतना मेन नहीं है, लेकिन अगर आपका कॉम्पिटिशन कम है तो आपका आर्टिकल जल्दी रैंक होता है, ये चीज़ ध्यान रखो। प्लस आपने सारी चीज़ों को बिल्कुल अप टू डेट रखा है तो कैसे फास्ट इंडेक्स करा सकते हो। तो देखो यहाँ पे देखो आपको क्या करना है, आपको गूगल के क्रॉलर सिर्फ और सिर्फ आपके साइट मैप से पहचानते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ आपका साइट मैप पढ़ते हैं और चेक करते हैं कि आपकी वेबसाइट पर आर्टिकल है या नहीं। तो आपको साइट मैप पे जाना है, जब भी आप एक आर्टिकल लिखो इन स्टेप्स को आपको फॉलो करना ही करना है। आपको क्या करना है, देखो यहाँ पे मेरा साइट मैप दिख रहा है और यहाँ पे एंटर साइट मैप यूआरएल आ रहा है। अब देखो अगर आप ब्लॉगस्पॉट के यूजर हो या फिर अगर आपने एक्सएमएल साइट मैप सबमिट किया है तो in most of the cases 99% cases में अगर आप कोई आर्टिकल पोस्ट कर देते हो तो आपका साइट मैप इमीडिएटली अपडेट नहीं होता। आपके साइट मैप जो है वी कैन से उस लेटेस्ट पोस्ट को अभी अपडेट नहीं करता जो कि आपने गूगल सर्च कंसोल के अंदर सबमिट कर रखा है। तो आपको ऐसे में क्या करना है, आपको पर्सनली दोबारा से अपना साइट मैप दोबारा सबमिट करना है, ठीक है, जिससे कि आपका जो लेटेस्ट पोस्ट आपने करा है वो अपडेट हो जाए साइट मैप के अंदर। तो मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे एंटर साइट मैप यूआरएल करता हूँ, कंट्रोल वी के साथ अपना साइट मैप दोबारा पेस्ट करता हूँ। और अगर आपको साइट मैप बनाना नहीं आता तो काफी सिंपल है, मैं दूसरी वीडियोस पर नहीं बनाने वाला डेडिकेटेड। सिंपल आपको क्या करना है, अपने ब्लॉग का यूआरएल लिखना, साथ में स्लैश करके साइट मैप डॉट एक्सएमएल लिख देना है। अब सबमिट पे हम लोग क्लिक करते हैं तो मेरा साइट मैप दोबारा सबमिट हो जाएगा। अब देखो मैंने तो अभी यहाँ पे कोई पोस्ट नहीं करा है तो मेरा तो यहाँ पे अभी के अभी वापस तीन पोस्ट ही दिखाने वाला है। लेकिन अगर आपने कोई लेटेस्ट पोस्ट करा होगा तो आपका जो लेटेस्ट पोस्ट है वो भी यहाँ पे अपडेट हो जाएगा आपके साइट मैप के अंदर। अगर आपने दस पोस्ट कर रखे थे और आपने ग्यारहवां पोस्ट अभी लेटेस्ट करा है तो साइट मैप के अंदर इलेवन पोस्ट आपके शो हो जाएंगे दोबारा सबमिट करने के बाद। अब आपको करना है वापस इंडेक्सिंग के लिए रिक्वेस्ट। आपको जाना है वापस यूआरएल इंस्पेक्शन में। यूआरएल इंस्पेक्शन में जाने के बाद आपको अपना यूआरएल जैसे आप इंडेक्सिंग के लिए करते हो वो तरीके, वही सिमिलर तरीके आपको परफॉर्म करने हैं। आपको यूआरएल पेस्ट करना है, आपको रिक्वेस्ट इंडेक्सिंग करना है और आपको एक बार लाइव टेस्ट भी करना है यूआरएल का, ठीक है। लाइव टेस्ट जरूर करना, उससे क्या होता है गूगल जो होता है उसको एक बार गो थ्रू करता है अपने आपके आर्टिकल को कि उस आर्टिकल का we can say page loading speed तो काफी स्लो नहीं है, उसके अंदर ब्रेड क्रम्स का एरर तो नहीं आ रहा, ये सारी चीजें गूगल वहां पे भी चेकआउट करता है। तो आपको ये सारी चीजें परफॉर्म करनी है और उसके बाद आई गारंटी यू कि मोस्ट ऑफ द आर्टिकल्स में आपके 99% आर्टिकल्स में आपके we can say indexing बहुत फास्ट हो जाएगी। पांच से दस मिनट के अंदर, पंद्रह मिनट के अंदर आप इंडेक्स कर पाओगे अपने आर्टिकल्स को। एक चीज और, कंप्लीटली इस मेथड पे रिलाई मत करना, क्योंकि ऐसे बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं जो गूगल चेक करता है, जो गूगल कंसिडर करता है आपको आपके आर्टिकल को इंडेक्स कराने में। तो उन पैरामीटर्स पे अगर आप खरे उतरते हो, अगर आप उन पैरामीटर्स को सारे के सारे को फुलफिल करते हो और फिर इस मेथड से जाते हो तो हंड्रेड परसेंट आपका आर्टिकल जो है पंद्रह से बीस मिनट के अंदर रैंक कर जाएगा। इस ट्रिक को ट्राई जरूर करना, मेरा पर्सनल ट्रिक है, मैं पर्सनली इसको यूज करता हूँ और मैं बिल्कुल भी झूठ नहीं बोल रहा। मैं आपको इस चीज को करके दिखा चुका हूँ और कैसे काम करता है ये आप लोगों को ट्राई करके मेरे को बताना है कमेंट सेक्शन में आपके आर्टिकल्स अभी इंडेक्स हो रहे हैं कि नहीं हो रहे। Okay, thank you so much for watching the video. ये था हमारा आज का वीडियो। नेक्स्ट वीडियोस भी आपके क्वेश्चंस पे ही होंगे और उन क्वेश्चंस को मैं ट्राई करूंगा आपके we can say easily solve करने की, uh, आपकी क्वेरीज को सोल्व आउट करने की। Okay, thank you so much for watching the video.